नमस्कार, मैं सचिन दीक्षित एक बार फिर से आप सभी के सामने हाजिर हूं। एक ऐसा व्यक्ति जिसे कामगार नेता कहें, औद्योगिक क्षेत्र में अपने आप को विराजित करने वाला, लगातार औद्योगिक क्षेत्र में अपना नाम बड़ा करने वाला, एक बिजनेसमैन कहें। प्रथम महापौर जब महानगर पालिका का निर्माण हुआ Vasai Virar में, उस दौरान पहला अगर महापौर कोई बना तो ये व्यक्ति था। शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाला और तमाम क्षेत्रों में, खासकर इनको ऐसा लगता है कि वातावरण शुद्ध हो, इसके पर्यावरण क्षेत्र में भी अपना योगदान देना चाहिए। जहां जहां योगदान सा-, मानवता के रूप में होना चाहिए वहां पर अपने आप को सम्मिलित करने वाला Rajeev Patil. आइए उनसे मुलाकात करते हैं। कारण ये है कि आज पैंसठ वर्ष पूर्ण और इस जन्मदिन के अवसर पर उनसे बातचीत करते हैं कि उनके जीवन की अब तक की यात्रा कैसी रही, आगामी किस तरह का उनका भविष्य का विचार है और क्या कुछ करने वाले हैं, इन सभी विषयों पर बातचीत करते हैं। सबसे पहले आपको नमस्कार।
नमस्कार।
बड़े फिट हैं आप।
<clears throat> ऊपर वाले की देन है।
अब मैं यहाँ पर यहाँ पर पैंसठ साल जिक्र करूं, लेकिन उसके बावजूद आज बिल्कुल एकदम यंग फॉर्मल कपड़े, एकदम फिट फिट रहने का कारण क्या है?
बहुत सिंपल है, ज़्यादा कोई कंट्रोवर्सी सोचने की नहीं है।
हम्म।
शांत दिमाग से काम करने का, पूरे दिल दिमाग से काम करने का, पॉजिटिवली काम करने का और बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज करने का, अच्छा रीडिंग करना है, लोगों के साथ में अच्छा बर्ताव करना है, शांति से जीवन बताना है, वक्त पे सोना है, वक्त पे खाना है, ये सब चीज़ है तो आदमी आराम से फ्रेश रह सकता है और काम करने की कैपेसिटी भी उसकी बहुत अच्छी रहती है।
ना ना, यहाँ पर, अ, जिस तरह का जर्नी हुआ है अभी तक आपका, बीते तीस चालीस वर्ष पे ऐसा कौन सा साल, मैं पीछे थोड़ा पीछे चला जाता हूँ फिर आगे आ जाऊंगा, पीछे ऐसा तीस चालीस साल जो बीता है, क्या है जो बहुत बाकी है, अभी करना है, उम्मीदें हैं, और जो बीता है उसकी कुछ यादें जिसको लगता है कि नहीं वो याद करना जरूरी था आज के दिन, वो कौन सा दिन, वो कौन सा पल बीते?
देखो, ऐसे बहुत से जीवन में पल आते हैं कि उसकी याद हमेशा आती है, बहुत से पल रहते हैं, मगर मैं हमेशा पीछे जाके सोचने वाला आदमी नहीं, आगे क्या करना है इसके बारे में मैं सोचता हूँ।
मैं हमेशा, मैं अब तक जो किया है वो मैं क्या किया है, कैसे किया है, उसके बारे में ज़रूर सोचता हूँ, मगर उसके अंदर बिजी नहीं रहता।
हम्म।
मुझे क्या करना है आगे इसके बारे में मैं सोचता हूँ।
हम्म।
तो मैं इतना ही कहूँगा कि आने वाले सदी में, मतलब मैं अभी भी आपने जैसा बताया कि मेरी स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है, आराम से एक 20 साल तो फुल फ्लेज में काम कर सकता हूँ। वो सोशल हो, एजुकेशन हो, स्पोर्ट्स हो, पॉलिटिकल हो, बिजनेस हो, व्यापार हो, या कोई भी ऐसा क्षेत्र है जिसमें मैं काम कर सकता हूँ। और यहाँ ही नहीं, मेरा बिजनेस यहाँ भी है, मेरा बिजनेस राजस्थान में भी है, एमपी में भी है, अलग-अलग जगह पे बिजनेस करने के लिए मैं जाता हूँ।
इंडिया के बाहर भी है।
इंडिया के बाहर था मगर वो बंद कर दिया, क्योंकि वहाँ पे मेरी बच्ची जब पढ़ रही थी तो उसके लिए किया था, मगर बच्ची ने वहाँ नहीं रहने का, यहाँ पे आने का किया, इसलिए वहाँ पे मेरे पार्टनर को मैं दे, देने के बाद में अभी वहाँ पे कुछ नहीं है।
हम्म।
मगर अगर कभी चांस मिला तो ज़रूर कर सकते हैं, मगर उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम जो एरिया में रहते हैं, Vasai Virar एरिया जो है वो एम एम आर रीजन में जो है वो सबसे ज़्यादा डेवलपिंग एरिया शायद आने वाले।
हम्म। अभी उप मुख्यमंत्री ने बयान दिया है कि पालघर जिले को या इस तरह के जो क्षेत्र हैं, एमएमआर जो क्षेत्र आते हैं, उस क्षेत्र में भी डेवलपमेंट की बड़ी-बड़ी अपेक्षाएं हैं। तो उन उम्मीदों पर क्या औद्योगिक क्षेत्र में काम करते हैं, अगर 10 बड़े सुर्खियों में उद्योगपतियों के नाम लिए तो उसमें आपका भी नाम आता है। तो क्या ये होगा कि आने वाले समय में इस तरह की जो पालघर लगातार डेवलप हो रहा है इसका प्रयोग करेंगे, नए लोगों को अवसर मिलेगा, आप कुछ करने वाले?
देखिए, आपने जैसा बताया कि पहले 10 में मैं आता नहीं कि, मगर पालघर डिस्ट्रिक्ट में मैं अच्छा बिजनेसमैन करके गि-, गिना जाता है। और आपको मालूम है पालघर डिस्ट्रिक्ट करने वाले, इसके साथ में यहाँ पे जल्द ही आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का पार्क बनने के लिए हम लोग ज़रूर कोशिश करते हैं। पालघर में जो बड़ा पोर्ट आ रहा है, वाढवण में, अ, वाढवण पोर्ट जो आ रहा है, वो पोर्ट इंडिया का सबसे बड़ा पोर्ट रहेगा, वर्ल्ड में पहले 5 में का पोर्ट रहेगा। और वो वर्ल्ड में पहले 5 में का पोर्ट रहेगा, क्योंकि वो पोर्ट की जो डेप्थ है वहाँ पे 20 मीटर की डेप्थ, पानी की डेप्थ होने की वजह से वहाँ पे बड़ी जो शिप जो कही जाती है, जिसको मदर, अ, शिप कही जाती है, वो वहाँ पे आने के बाद में लोडिंग अनलोडिंग जो, अ, माल गुड्स जो अपने यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है कंटेनर, अ, के जरिए, वो अच्छे तरीके हो सकता है।
वर्ल्ड में 5। हम्म।
अभी अपने यहाँ पे, अ, अपने इंडिया में किधर भी 20 मीटर डेप्थ डाप ड्राफ्ट मतलब डेप्थ का कोई भी पोर्ट नहीं है, और इसके वजह से अपने यहाँ पे मेन वेसल, बड़ी वेसल आती नहीं है, या तो वो, अ, सिंगापुर जाती है, या तो दुबई जाती है, या श्रीलंका जाती है, चाबा जाती है।
हम्म।
वहाँ से भी छोटे बोट में अपने यहाँ पे, अ, गुड्स सामान जो है आवाक जावक होती है, होता है। तो ये डायरेक्ट होने की वजह से अपने यहाँ पे बहुत बड़ा, अ, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का सिलसिला चालू होएगा। यहाँ पे अपने यहाँ पे, अ, लेबर बहुत अच्छा है, मैन पावर की वजह से, लेबर अच्छी होने की वजह से यहाँ पे इंडस्ट्री हुई है।
हम्म।
खाली हमारे को यहाँ पे इलेक्ट्रिकल फैसिलिटी जो है गवर्नमेंट से देने के लिए हम लोग कोशिश करना चाहिए, वो हम लोग कोशिश कर रहे हैं। मैं अपने इतना ही कहूँगा कि ये वाढवण पोर्ट के वजह से अपनी जो इकोनॉमी जो है, अपने पालघर डिस्ट्रिक्ट की इकोनॉमी वो टोटल चेंज होने वाली है।
हम्म।
आपको मालूम है बम्बई बड़ा क्यों हो गया?
हम्म।
बम्बई में पोर्ट है, इसके लिए बम्बई बड़ा हो गया।
हम्म।
नावा शेवा पोर्ट की वजह से अलीबाग और न्यू बॉम्बे डेवलप होगी। वैसे ही ये पोर्ट के वजह से अपने यहाँ पे एक नई क्रांति होने वाली है। अपना जैसा मुंबई शहर है, उसके बाद में विरार मंदिर है, विरार वैसे शहर है, वैसे पालघर से लेकर डहाणू तक अभी पोर्ट की वजह से एक बड़ा, बहुत बड़ा शहर बनने वाला है। और आपने देखा होगा कि वो जो पोर्ट बनेगा, वो पोर्ट के वजह से कोई भी विस्थापित नहीं होने वाला, क्योंकि वो पोर्ट जो है वो पूरा समुंदर में बनने वाला है।
हम्म। यहाँ पर स्थापित रहेंगे।
समुंदर में एक जो पूरा पत्थर वाला जो एरिया है, वहाँ पे बोट्स बोटिंग नहीं होती, वहाँ पे वो पूरा पोर्ट बनेगा।
हम्म।
वो समुद्र किनारे से लगभग पाँच किलोमीटर अंदर है। वो पोर्ट बनने के बाद में वहाँ से रोड जो है वो सीधा रेलवे, नया जो हाईवे और जुना हाईवे वहाँ पे टच होने के बाद में यहाँ पे एक अच्छी इंडस्ट्री तैयार होने वाली है। यहाँ पे तारापुर एमआईडीसी है, तारापुर इंडस्ट्री है, वैसी आजू बाजू में बहुत बड़ी इंडस्ट्री तैयार होगी। वहाँ पे गुड्स सामान जो है वो चढ़ाने के, उतराने के लिए, उतारने के लिए, जैसे नावा शेवा में पोर्ट फैसिलिटी जो है, पोर्ट में अलग अलग एक्टिविटीज़ होती है, वहाँ पे बड़ी बड़ी क्रेन आती है, वहाँ पे लोगों को जॉब मिलता है, सर्विस इंडस्ट्री वहाँ पे बड़ी बढ़ती है।
हम्म।
ये अपने यहाँ पे बढ़ने के बाद में डायरेक्ट इनडायरेक्ट यहाँ पे मोर देन पाँच लाख के ऊपर लोगों को जॉब मिलने वाली है आने वाले दस साल में। और ये पोर्ट शायद पाँच साल में बन, बनने के बाद में अपने यहाँ की इकोनॉमी पूरी चेंज होएगी। वहाँ पे ये पोर्ट के साथ में ही गवर्नमेंट से आ, हमारा पत्र व्यवहार चालू है कि यहाँ पे अच्छा मेडिकल कॉलेज होना चाहिए, बड़ा हॉस्पिटल होना चाहिए, एग्रीकल्चर कॉलेज होना चाहिए, यहाँ पे एग्रीकल्चर जास्त व्यापार बराबर फिशरीज कॉलेज होना चाहिए और उसके साथ में एग्रीकल्चरिस्ट और फिशरमैन के लिए कोल्ड स्टोरेज चेन होनी चाहिए, क्योंकि वाढवण है, डहाणू है या तो जव्हार तक का जो एरिया है वहाँ पे भले पोर्ट बनेगा, भले शहर बनेगा, मगर कुछ एरिया में जो एग्रीकल्चरिस्ट है उनकी, उनको फैसिलिटी मिलना चाहिए।
हम्म। व्यापार बढ़ेगा तो निश्चित रूप से इन चीजों पे
और बड़ा शीशोर होने की वजह से हमारे पालघर डिस्ट्रिक्ट को लगभग 80 किलोमीटर का शीशोर है, ये वो शीशोर होने की वजह से यहाँ पे फिशिंग की जो फैसिलिटी है, फिशरमैन जो फिशिंग होती है, उससे उनको एक अच्छा एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का बिजनेस चालू हो जाएगा।
हम्म। साधन मिलेगा। हम्म।
कि वो जो पोर्ट बनने वाला है, पोर्ट के बंदर, पोर्ट बनने की वजह से वहाँ पे आठ गाँवों को फिशिंग को तकलीफ होने वाली, ये मैं ज़रूर मानता हूँ। मैं पोर्ट होना चाहिए, इसके बारे में मैं लोगों से हमेशा बात करता हूँ। उसमें फिशरमैन भी है, जो अलग अलग कास्ट के लोग हैं उनके साथ में बात करता हूँ। और वो फिशरमैन को जो तकलीफ होने वाली है, इसके लिए गवर्नमेंट ने उनको कुछ अच्छी फैसिलिटी देनी चाहिए, अच्छा पैकेज देना चाहिए ताकि उनको आगे तकलीफ नहीं होए। और मैं बात किया हूँ जेएनपीटी के अधिकारियों से बात किया हूँ किया हूँ, मैं पॉलिटिकली बात किया हूँ कि पॉलिटिकली मेरे को मेरे लगभग सब लोगों से बहुत अच्छे संबंध है, मंत्री है, एमएलए है, सब लोगों से मेरा बहुत अच्छा।
आप बातचीत किए कभी इस विषय पर? आपके अच्छे संबंध कभी कोई विवादों के विवादों के घेरे में आ जाते।
नहीं नहीं, ठीक है, देखो विवाद करे तो विवादों के घेरे में आ जाएगा, मगर काम करने के लिए सबसे तो काम करना चाहिए।
हाँ हाँ लोगों के काम के लिए जाना।
लास्ट पंद्रह बीस साल में मैं एक्टिवली पॉलिटिक्स में हूँ, वहाँ पे कोई भी मंत्री हो या पालक मंत्री हो या एमएलए हो या काम करने वाला मंत्री हो, उनसे मेरे ज़रूर रिलेशन आते हैं और उससे मैं काम कर करता हूँ।
हम्म।
काम करने के लिए मुझे किसी के पास जाने की मुझे शर्म नहीं है, वो म्यूनसिपल अधिकारी हो, मंत्रालय के अधिकारी हो या फिर पदाधिकारी हो, उनके पास मैं जाता हूँ, लोगों के काम करके लेता हूँ। और वैसे ही ये वाढवण पोर्ट के वजह से जो आने वाली जो अपने यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, अपने यहाँ पे संधियाँ है, वो संधियाँ वो कैश करनी चाहिए। इसके लिए मैं लोगों को, खास तौर पे यूथ को मैं कहता हूँ कि भाई यही आपने एजुकेशन लेना, भाई ये आप ये ये बिजनेस यहाँ पे तैयार होने वाली है। जैसे यहाँ पे ट्रक ट्रांसपोर्टिंग का बिजनेस होएगा, उसके ऊपर वो रिपेयरिंग का बिजनेस होएगा, यहाँ पे बड़े बड़े गैरेज होंगे, शिपिंग शिप रिपेयरिंग के यहाँ पे गैरेज होने वाले हैं।
हम्म।
तो मैं बच्चों को, यूथ को, वो इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों को कहता हूँ कि भाई ये इंडस्ट्री, ये बिजनेस आप लोगों ने करना चाहिए, अपने यहाँ पे यहाँ पे स्थानिक लोगों ने यहाँ पे बिजनेस करना चाहिए। इसके ऊपर मेरा बहुत ज़्यादा जोर होता है, वो कोई भी पार्टी का हो।
कुछ लोग वा- वार्ड का जो विरोध करते हैं वो उचित नहीं है।
जरूर विरोध करते हैं, कुछ लोग विरोध करते हैं, विरोध में कुछ पॉलिटिकल साइड भी है। आपने देखा होगा कि कम्युनिस्ट ने यहाँ पे विरोध किया था, वही कम्युनिस्ट ने केरल में पोर्ट चाहिए इसके लिए मोर्चा निकाला था और यहाँ पे पोर्ट नहीं चाहिए इसके लिए मोर्चा निकालते। उसके पीछे कुछ कंट्रोवर्सी है, उसके पीछे हम लोग नहीं जाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
मगर मैं इतना ही कहूँगा कि अपने यहाँ पे अगर अच्छा कोई संधि मिल रही है तो वो संधि को जरूर कैश करनी चाहिए, सकारात्मक दृष्टि से देखना चाहिए।
उसके सकारात्मक क्या पॉइंट्स है उस पर विचार करना चाहिए।
और अपने यहाँ पे कैसी अच्छी जॉब क्रिएशन होएगी, कैसी अच्छी सर्विस इंडस्ट्री तैयार होएगी, कैसी अच्छी इंडस्ट्री तैयार होगी, कैसे कैसे अच्छी IT industry तैयार होगी, इसके बारे में बड़ी सोच रखनी चाहिए, ऐसा मुझे लगता है।
इस आने वाले वर्षों में शिक्षा के क्षेत्र में कोई विशेष योगदान शुरू करने वाले हैं आप कि नहीं? मुझे अभी एजुकेशन क्षेत्र में, चूंकि आपका यश विद्या निकेतन और यश विद्या निकेतन ग्रुप कहीं ना कहीं इस पर आपने कई सारे ब्रांचेस खोले हैं, तो आने वाले समय में यश विद्या निकेतन या अन्य माध्यम से कोई बड़ा उद्देश्य?
देखिए, जैसे विरार ईस्ट में हमारी जो स्कूल है उसमें सीबीएसई और स्टेट बोर्ड की स्कूल है, वहाँ पे वैसे विरार वेस्ट में म्हाडा के यहाँ पे जो स्कूल रिजर्वेशन का प्लॉट म्हाडा से लेने के बाद में वहाँ पे एक बहुत बड़ी इमारत का काम चालू है, लगभग डेढ़ लाख स्क्वायर फीट का काम चालू है।
हम्म। डेढ़ लाख स्क्वायर फीट में।
हाँ, उसमें सीबीएसई रहे, सीबीएसई स्कूल रहेगी, आईसीएसई स्कूल रहेगी, उसके साथ में नए शिक्षण धोरण के हिसाब से इलेवन ट्वेल्थ मतलब जूनियर कॉलेज भी वहाँ पे रहेगा। उसके साथ में हम लोगों ने जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है उसके अंदर बैंकिंग की एग्ज़ाम है, यूपीएससी की एग्ज़ाम है, एमपीएससी की एमपीएससी की एग्ज़ाम है, ये बच्चों को ट्रेन करने के लिए हम लोगों ने एक एकेडमी बनाई है। वो एकेडमी अभी यशवंत नगर में शुरू है, मगर जल्दी वो वो प्रीमाइसेस में हम लोग लेके जाने के बाद में वहाँ पे बच्चों को अच्छा ट्रेनिंग दिया जाएगा।
ये कितने दिनों में लोगों को उपलब्ध हो सकता है?
हम्म?
ये कितना साल लगेगा बनने में पूरा?
ये स्कूल तो अभी आने वाले साल में चालू है, एजुकेशन चा, चालू हो जाएगा।
स्टार्ट हो जाएगा
ये स्कूल जो आपको मैं कहूँ कि आपको ये स्कूल मार्च अप्रैल में चालू होने वाली है, मार्च अप्रैल में चालू होने वाले है यहाँ पे।
इसी मार्च में। ये कब से आप मतलब ये कहीं ना गोपनीय तरीके से चालू था, अचानक तरीके से लोगों की।
नहीं, गोपनीय तरीके से नहीं, उसके अंदर नहीं, डेढ़ साल हुआ इसका काम चालू है, तो बहुत अच्छे स्पीड में इसका काम चालू है और वो काम पूरा होएगा और एक अप्रैल मई में ये स्कूल चालू होएगी।
हम्म
और ये स्कूल में से आने वाले बच्चे हैं उनको एक अलग अलग एजुकेशन देने के लिए हम लोग अलग मतलब कैसे कि बच्चों सवेरे आएंगे, नौ बजे आएंगे, उनके बाद में उनका एकेडमिक जो एजुकेशन हो होएगा होएगा, उसके बाद में उनकी अलग अलग जो एक्टिविटीज़ जो है उसमें स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ या कल्चरल एक्टिविटीज़ है उनके उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, प्रैक्टिकल एजुकेशन उन, उनको देना दिया जाएगा।
हम्म अलग मतलब क्या? हम्म एक्टिविटीज।
जैसे कि किताब में से जो सिलेबस है तो वो सिखाने के बावजूद आप प्रैक्टिकली क्या कर सकते हैं कि आने वाले सदी में, क्योंकि यूपीएससी और एमपीएससी के बच्चे जो है और मैनेजमेंट के बच्चे हैं उनको सिर्फ किताबी ढंग से सिखाना नहीं चाहिए, तो उनको अलग-अलग ढंग से जैसे प्रैक्टिकली जैसे सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड में प्रैक्टिकली बच्चों को सिखाया जाता है, कुछ प्रोजेक्ट दिया जाता है, प्रोजेक्ट बेस्ड उनको एजुकेशन दिया जाएगा, प्रोजेक्ट दिया जाता है और प्रोजेक्ट के ऊपर उन्होंने स्टडी करना चाहिए, खुद का नॉलेज बताना चाहिए, खुद के अंदर की जो कैपेसिटी है वो को प्रोजेक्ट में डालकर वो प्रोजेक्ट सक्सेस करने की कोशिश करनी चाहिए, तो ही एक अच्छे पीढ़ी तैयार हो सकती है।
हम्म
मुझे लग रहा है कि वहाँ पे स्पोर्ट्स के लिए हम लोग हले हर एक एक्टिविटीज़ दे रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा कि हमारे यशवंत नगर से वो नज़दीकी है, 200 मीटर के अंदर है, तो यशवंत नगर में स्विमिंग पूल है, वहाँ पे स्केटिंग ट्रैक है, एथलेट्स के लिए वहाँ पे अच्छा ग्राउंड बना है।
हम्म हम्म स्पोर्ट्स पे भी आप अच्छा ही जोर देते हैं बच्चों के। मेरे ख्याल से आमतौर पे एकेडमीज भी स्पोर्ट्स की कई सारे डाले आपने कि उसमें भी
देखिए ये बात आपकी बराबर है कि बच्चे जो है, बच्चे सिर्फ किताबी बुक फॉर्म नहीं होनी चाहिए, उनको किताबी किताबी ढंग के साथ में प्रैक्टिकल एजुकेशन के लिए उन्होंने स्पोर्ट्स तो जरूर खेलना चाहिए, क्योंकि ये जो जनरेशन है, ये जनरेशन ने बहुत ही टेक्नोलॉजी देखी है और ये नया जनरेशन जो है वो हमारे से बहुत ज़्यादा फास्ट है, तो उनको प्रॉपर ढंग से उनको टर्न करना चाहिए, तो ही वो उनका एजुकेशन के फील्ड के बाद में उनका करियर बन सकता है।
कीड़ा नहीं होना चाहिए। हम्म हम्म
बच्चे का करियर बनेगा, उसका फैमिली का बनेगा, तो अपने देश का करियर बन सकता है। ये बच्चे आजकल के बच्चे जो है, ये मोबाइल नाम का जो इंस्ट्रूमेंट हमारे हाथ में है उसके अंदर अलग-अलग जो टेक्नोलॉजी है, अलग-अलग फैसिलिटी है, रील्स वगैरह देखते हैं बच्चे और रील्स में दिन में कम से कम दो दो पाँच पाँच छः छः घंटा डालते हैं डालते हैं, तो उससे बाहर लेके जाने के लिए बच्चों को कुछ अलग देना चाहिए, उनके अंदर की एनर्जी जो है वो एनर्जी यूज़ करने के लिए।
आप रील्स देखते हैं? कहीं ना कहीं रील्स बड़ा घातक होगा समाज के लिए, बहुत घातक हो सकता है ये रील्स वगैरह देखना ये आमतौर पे।
देखिए रील्स वगैरह आपने देखा होगा, रील्स में से कुछ रील्स जो है उसमें अपने को सीखने को मिलता है, मगर वो एक व्यसन हो गया है, व्यसन हो गया है, एक व्यसन हो गया है।
एक समय के बाद में हाँ।
एक रील देखा, दूसरा, तीसरा, कितना नॉलेज हम ले सकते हैं। नॉलेज लेने की भी कैपेसिटी होनी चाहिए कि सौ टका नॉलेज हम तो ले नहीं सकते, कुछ नॉलेज लेना चाहिए, उसके ऊपर प्रैक्टिकली वर्क करना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये वर्क करने के लिए टाइम ही नहीं मिलेगा अगर कंटिन्यू रील देखे जाएंगी।
वो साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी होता है उससे।
साइकोलॉजिकल बहुत इफेक्ट होता है। वहाँ पे रील में देखा होगा खाना बनाने की अलग अलग रेसिपी है, कुछ अलग अलग टेक्नोलॉजी की रेसिपी है, कुछ खेल कूद की रेसिपी है, कुछ एक्सरसाइज की रेसिपी है, कुछ हेल्थ हेल्थ के बारे में रील्स है।
हम्म।
ये सब जो रील्स है, ये रील्स से हम लोग क्या, कुछ रील बहुत अच्छी है।
और कुछ तो बच्चे जो आज के समय में तेरह साल चौदह साल के बच्चे जो डांस करते वक्त रास्ते में बनाते वक्त मिल जाते हैं, उनको क्या बोलेंगे? नाना की एक सलाह कि नहीं बच्चे करना बंद करो या
नहीं, देखिए कुछ हद तक तो बच्चों ने खेल कूद में रहना चाहिए, मगर कंटिन्यू ये जो बात है, कुछ रास्ते में एक्टिंग करना, रास्ते में ये करना, वो थोड़ा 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 गलत भी लग रहा है, क्योंकि प्रैक्टिकली उसके ऊपर से हमारे जो फ्यूचर में हम लोग इसके बारे में हमें फ़ायदा क्या है, हमें हमारे मैं मुझे मेरे जीवन को, मेरे फैमिली को, मेरे देश को इसमें फ़ायदा क्या, ये पहला सोचना चाहिए।
हम्म।
उसके लिए प्रॉपर अच्छा गुरु चाहिए।
ना ना सनातन संस्कृति पे क्या कहते हैं? कहीं ना कहीं वेस्टर्न कल्चर बढ़ रहा है ऐसी चीज़ों पे, रील्स और इन सब चीज़ों पे, और सनातन संस्कृति, हिंदुत्व सनातन संस्कृति पर, मतलब यूथ के लिए।
देखिए सनातन संस्कृति जो है ना, वो मानवीय जीवन का एक अविभाज्य भाग है। सनातन बोले तो कोई ये धर्म की बात नहीं है। सनातन बोले तो आदमी जब से तैयार हो गया, उसके अंदर जैसी जैसी डेवलपमेंट हो गई, उसके उसके अंदर अंदर सुधार हो गई, अलग अलग एक्सपर्ट लोगों ने उनको जो कुछ गाइडलाइन दिया है, वो गाइडलाइन से काम करना, इसे सनातन कहते हैं। सनातन में सनातन एक धर्म है, सनातन कोई गलत चीज़ नहीं है। तो सनातन के बारे में बहुत बड़ा ये गहन सब्जेक्ट है, ये तो हम इसके बारे में अभी हम नहीं कहेंगे, मगर
नहीं, यूथ को, यूथ को जाना चाहिए ना पाश्चात्य सभ्यता से चल के, मतलब पाश्चात्य भी लीजिए, जो वर्तमान कल्चर है हमारा, जो इंडियन कल्चर बहुत पुराना रहा और जो वेस्टर्न कल्चर, इन दोनों को मिक्स करके जीवन चलना चाहिए।
नहीं, बराबर है आपका कहना, आपका कहना बराबर है कि मॉडर्न जो है, जो अलग अलग नए नए जो शोध लगे हैं, उसका तो आदमी ने स्टडी करना चाहिए, उसका तो यूज़ होना चाहिए।
ये शायद यूथ के लिए एक होगा।
इसके साथ में ही कि जुना जो सनातन अपने बहुत पुरखों ने या तो बड़े बड़े ऋषि मुनियों ने जो खोज लगाई है, शोध लगाई है, उसके ऊपर से जो निकला है वो भी कुछ सही बात है, वो भी अपने मानव मानव मानवीय जीवन को उपयोगी भाग है।
हम्म।
तो उसके बारे में भी बरोबर सोचना चाहिए, उसके बारे में स्टडी करना चाहिए। वो जो चीज़ है, सनातनी जो चीज़ है, उसके बारे में सोचकर अपने मानव जीवन को इसका क्या उपयोग है, ये सोचकर आगे बच्चों ने सीखना चाहिए। इसीलिए रास्ते में प्रैक्टिस करना, रास्ते में डांस करना, ये थोड़ा सा गलत लग रहा है। वो पहले जो सनातन में जो एजुकेशन दिया जाता था, वो गुरुकुल सिस्टम का जो एजुकेशन दिया जाता था कि गुरु के घर में बच्चे जाते थे और गुरु के घर में बच्चे जाकर उसको पूरे जीवन का सिखाया जाता था, ना कि सिर्फ किताब में सिखाया जाता था।
हाँ, बराबर। हम्म। हम्म।
सब जैसे कि अपनी लैंग्वेज सिखाई जाती थी, अपने श्लोक सिखाए जाते थे, अपने अलग गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देव महेश्वरा गुरु साक्षात पर ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
जैसे वो लाइन परत ब्रह्म सच में गुरु में हाँ हाँ।
ये कहना जो है ये बात सही बात है। गुरु को इतनी बड़ी माहिती दी है कि गुरु ही सब कुछ है। अगर अच्छा गुरु अपने पास है तो हम लोग अच्छे बन सकते हैं। और पहला गुरु तो अपनी माँ रहते अपने पिताजी रहते अपने घर के बड़े बूढ़े रहते दादा दादाजी रहती है। मगर अभी न्यूक्लियर फैमिली होने के वजह से जॉइंट फैमिली का जो जमाना था तो अब दादा दादी सब साथ में रहते थे।
आज आपकी आज भी जॉइंट फैमिली है?
हमारी अभी भी जॉइंट फैमिली है। ये जॉइंट फैमिली में आ, हम लोग सब रहते हैं हमारे तीनों भाई हमारी माँ हमारी सिस्टर बाजू में हम लोग सब रहते हैं।
ये क्या?
जॉइंट फैमिली करके हमारी हम लोग यहाँ पे रहते हैं। मगर बच्चों ने अगर हम लोग शहरों में आए कि शहरों में आने के बाद में जॉब में आने के बाद में गांव छोड़ के जब लोग आते हैं तो वो जॉइंट फैमिली नहीं रहती। मगर जॉइंट फैमिली नहीं रहती तो भी अपने माता पिताजी है वो जब जॉब में जाते हैं मोर मोस्ट ऑफ जो शहर में रहने वाले लोग हैं उसमें से पचास टके से ज़्यादा माता जी माता पिता दोनों भी जॉब में जाते हैं। तो बच्चों के ऊपर संस्कार जो हुआ होते हैं वो संस्कार या तो अच्छे गुरु से होना चाहिए अच्छे स्कूल से होना चाहिए।
या तो अच्छे माता पिता से या तो माता पिता से शुरुआत।
हाँ? माता पिता तो माता पिता जॉब में जाने के बाद में बच्चे स्कूल में जाते हैं और वही जो स्कूल में जाने वाले बच्चे जो है उनको एक गुरुकुल जैसा एजुकेशन मिलाने मिलाने के लिए हम लोगों ने ये यश विद्या निकेतन का पैटर्न बनाया है।
हाँ हाँ। अच्छा।
वही वेस्ट वेस्ट में भी विरार वेस्ट में भी वो स्कूल हम लोगों ने की है कि कर सकते हैं।
फैसिलिटीज करने का आपको मौका अच्छा मिला वहाँ पे।
बहुत अच्छा मौका मिला है और ये मौके का हम लोग ने अच्छा फ़ायदा लेके यहाँ की जो जनरेशन है यहाँ के लोग हैं उनको अच्छा कुछ देने के लिए हम लोग कोशिश करते हैं।
ना ना लेकिन ऐसे बड़े स्कूल में कभी कभार जो मिडिल क्लास फैमिली है वो जाने में कतराती कभी कभी सोचती फीस हाई होगी ऐसा होगा फिर बहुत सारी चीज़ें।
वो है वो आपका कहना बराबर है। मगर देखिए कि अगर लोगों को बच्चों को अच्छा ये तो प्राइवेट स्कूल है अच्छा एजुकेशन देना है अच्छी फैसिलिटी देना है तो अच्छे पैसे लगते हैं वहाँ पे। अच्छे अगर टीचर चाहिए तो अच्छी सैलरी देने देंगे तो ही टीचर आएंगे बराबर है।
बरोबर हम्म।
कुछ हद तक हम लोग आ, हमारी तरफ से कुछ बच्चों को एजुकेशन फ्री ऑफ चार्ज देते हैं या तो R T I R T की तरफ से जो बच्चे आते हैं उनको भी हम लोग ने गवर्नमेंट की तरफ आने वाले उनको भी हम लोग एजुकेशन देते हैं। तो आर टी I के लगभग पच्चीस टक्के बच्चे आर टी I के रहते right of right of education के थ्रू थ्रू आने वाले बच्चे लगभग बीस पच्चीस टक्के बच्चे रहते हैं तो उनको तो एजुकेशन मिलता ही है।
हम्म। पच्चीस percent? हम्म।
और बाकी अगर अच्छी फीस नहीं ली तो टीचर को अच्छी सैलरी नहीं दी तो अच्छे टीचर आने वाले नहीं है।
हम्म।
तो ये जो एक विशियस सर्कल है तुम्हारे को अच्छा चाहिए अच्छा कुछ देना है तो अच्छा देने वाले गुरु चाहिए अच्छे गुरु चाहिए तो उनको अच्छा फीस देनी सैलरी देनी चाहिए।
सैलरी देना पड़ेगा।
तो ये करने के लिए आपका
ये एक साइकिल है जिसमें प्रयोग आपको पेरेंट्स को योगदान देना पड़ेगा।
बराबर, आपका कहना एकदम बराबर है। मगर हम जो वहाँ पे करते हैं वो वहाँ पे व्यापार के लिए नहीं, हंड्रेड परसेंट सोशल वर्क के लिए करते हैं हम लोग।
सिर्फ व्यापार के लिए नहीं है।
वहाँ पे जो फीस इकट्ठा होने वाली है उससे पूरे के पूरा वो स्कूल में फीस यूज़ होती है, ना कि हमारे को यहाँ पे मुनाफा मिलने की ज़रूरत है, क्योंकि ये बिजनेस स्कूल ये मेरा बिजनेस नहीं है, एजुकेशन ये मेरा बिजनेस नहीं, मेरे खुद के बिजनेस बहुत है, बहुत है।
हम्म, बहुत सारे ना ना इसी में ए- एक बात और, जिस तरीके से अभी तक की यात्रा रही एजुकेशन क्षेत्र में, स्पोर्ट्स क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में भी एक अलग योगदान रहा आपका। 2009 के बाद ये सवाल आने के बाद में बहुत बार अलग-अलग चर्चाएं हो जाती हैं। 2009 में एक उम्मीद जगी थी कि नाना को आमदार बन सकते हैं, कभी विचार नहीं आता कि
देखिए, कुछ चीज़ जो रहती है वो अपने हाथ में नहीं रहते, हम लोग मेहनत करते हैं, कष्ट करते हैं, पर कुछ चीज़ जो है वो लिखी हुई रहती है, भगवान ने लिखी हुई रहती है, वो मिलती है। दो हज़ार नौ गया, चौदह गया, अभी चौबीस आया, कभी न कभी ये तो अगर मेरे दिल, मेरे दिल ने, मगर मैंने, मेरे दिल ने चाहा तो ये तो सक्सेस हो सकता है, ऐसा कोई ये नहीं है।
नाना कहते हैं कि नाना जो चाहते हैं ना बिजनेस के क्षेत्र में वो कर देते हैं, अगर चाहेगा नहीं कि ये करना है, I have to do this, कुछ अलग करना है।
देखिए, देखिए बिजनेस के क्षेत्र में, कोई भी क्षेत्र में, राजकीय क्षेत्र में हो या पॉलिटिकल हो या सोशल हो या और कोई क्षेत्र में हो, जो स्पोर्ट्स का करियर है या तो फिर कल्चरल एक्टिविटी, जो मैं सोचा है वो अब तक किया है, और मुझे जो करना है तो मैं डिक्लेयर नहीं करता मैं, मगर जो करना है तो मैं करता हूँ।
अब राजकीय क्षेत्र में भी सोच लेंगे तो हम्म, हम्म,
इसीलिए मैं आगे क्या करने वाला है ये तो पूरा गुपित है, मैं आपको नहीं कहूँगा, ये कुछ गुपित बातें नहीं कहनी चाहिए, मगर इतना ही कहूँगा जो होएगा वो अच्छा होएगा, समाज के प्रति अच्छा रहेगा, समाज के हित में रहेगा, वो मेरे हाथ से काम जरूर होएगा।
हम्म, हम्म, बड़ी बात कह दी आपने।
बात बड़ी हो या छोटी है, जो दिल में आई मैं बोल दी, मगर एक ये मैं जो करूँगा मेरे हाथ से जो होएगा वो समाज के प्रति अच्छा है, वही होएगा।
हम्म,
मैं, मेरा लाइफ, मेरे बच्चे जो है दोनों एजुकेटेड है, दोनों अपने काम में व्यस्त है, मेरे को मेरे परिवार के बहुत ज़्यादा चिंता नहीं है।
हम्म,
मैं अभी आने वाले टाइम में अच्छा सोशल वर्क करना, उसके साथ में लोगों के प्रति जो लोगों की जो डिमांड है, लोगों की ज़रूरत है, वो पूरी करने के लिए मैं कोशिश करता हूँ। क्योंकि पालघर डिस्ट्रिक्ट जो अपना बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, वसई विरार महानगर पालिका के बावजूद इससे चार पाँच गुना अपना बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, तो उसके अंदर काम करने के लिए
हम्म। तो नाना जिस तरीके से काम करने की बात करें, हाईवे पे चले जाइए और रोड इतना खराब है जिसकी वजह से वहां पर आदमी छः छः सात सात घंटे, अगर मुंबई जाना हो तो ट्रेन का सफर करेगा, चाहे इतनी लग्जरी गाड़ी हो उसके पास। आज की हालत ये है कि हाईवे जाने लोग डरते हैं और एम्बुलेंस वगैरह हो तो उनका जय श्री राम हो जाता है। तो जिस तरीके का ये वातावरण है, सड़क हाईवे से उतरिए आप मुख्य सड़कों पे आ जाइए ग्रा-, शहरों के अंदर, तो कभी कभार तो वो भी राम भरोसे हो जाती है। तो इन सब चीज़ों पे कभी दुख नहीं होता नाना आपको देख?
देखिए, ये अपना दुर्दैव, ये दुर्दैव है। मैं भी लास्ट नौ, आठ, नौ महीने से मैं भी मुंबई जाने का है तो मैं मेरा ट्रेन पकड़ के जाता हूँ, एसी ट्रेन की वजह से अच्छी फैसिलिटी है, ट्रेन पकड़ के जाता हूँ, ट्रेन पकड़ के आता हूँ, मगर हाईवे जाने की हिम्मत नहीं होती।
<laughs>
जैसा आपने कहा दो घंटा, चार घंटा, आठ घंटा कभी कभी रुकना पड़ता है।
हम्म।
ये हमारा दुर्दैव है। ये मुंबई अहमदाबाद हाईवे सबसे बिजी हाईवे है, मगर इसके इसके ऊपर ध्यान देने के लिए किसी को टाइम ही नहीं है, ना तो अधिकारियों को ना तो पदाधिकारियों को। ये बड़ा दुर्दैव है।
हम्म।
मगर मैं ज़रूर कहूँगा इसके बारे में भी मेरा कंटिन्यू पत्र व्यवहार जो जो मिनिस्ट्री है, जो जो डिपार्टमेंट उनसे चालू है, और आने वाले कुछ दिन के बाद में उसके ऊपर एक कड़ी एक्शन लेने के लिए मैं सोचा है।
हम्म।
इसके बारे में देखिए, ये हाईवे अच्छा होना चाहिए। इसके साथ में रेल रेलवे जो है, रेलवे अपने यहाँ पे आने के बाद में इतनी बड़ी फैसिलिटी तो भी लोगों की, लोगों को ज़रूरत है वो अभी तक नहीं हुई। जैसे कि रेलवे साफ सफाई होना चाहिए, रेलवे की जो रश है आपने देखी होगी कि रेलवे की रश बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा है।
हम्म बहुत ज़्यादा है क्राउड। हाँ, स्टेशन भी कम है यहाँ पर। हम्म।
मैं लास्ट टाइम बात किया था, कोई पत्रकार से बात किया था कि अपने यहाँ पे जो अभी Vasai Virar में पांच रेल स्टेशन है, जैसे वैतरना है, विरार है, नाला सोपारा है, वसई और नायगांव है।
हाँ। हम्म।
तो ये पांच स्टेशन के बीच में नया स्टेशन बनने की अपने यहाँ पे ज़रूरत है, जगह भी है वो डिस्टेंस भी है, क्योंकि अपने यहाँ पे जो रेलवे स्टेशन जो है वो पाँच साढ़े पाँच किलोमीटर के मुंबई के जो रेलवे स्टेशन है ढाई तीन किलोमीटर के ऊपर है।
हम्म। हम्म।
तो अपना पॉपुलेशन इतना बड़ा है, आपने देखा होगा अपने Vasai Virar म्यूनसिपल
लगातार बढ़ रहा है, 25-30 लाख के लोग।
नहीं देखिए नौ लाख नौ लाख और सर्टन हमारे यहाँ पे हाउस टैक्स लगा है, तो उसमें दस टका अगर छोड़ा कमर्शियल तो भी आठ लाख के ऊपर रेसिडेंशियल है।
हम्म। हम्म।
आठ लाख घरों में अगर एक घर में चार लोग रहते तो तीस लाख के ऊपर यहाँ पे लोग रहते।
हम्म।
उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो मुंबई अप डाउन करने वाले हैं या तो गुजरात तारापुर अप डाउन करने वाले हैं, बहुत से लोग अपने यहाँ पे वसई की इंडस्ट्री है उसमें बाहर से लोग आने वाले हैं, तो रेलवे का बहुत ज़्यादा उपयोग होता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और रेलवे की रश है, वसई स्टेशन है, नाला सोपारा स्टेशन है, विरार स्टेशन है, इसके बहुत ज़्यादा रश रहती है।
ये आइडिया आपका था?
और स्टेशन की जो कैपेसिटी जो है, जो प्रवासी हैंडल करने के लिए, वो कैपेसिटी खत्म होगी।
हम्म।
मैं रेलवे अधिकारी को पूछा था, उन्होंने बोला कि अरे भाई ये रेलवे स्टेशन जब बना था तब यहाँ पे सौ आदमी के लिए कैपेसिटी थी, अभी यहाँ पे सौ के बजाय चार सौ आदमी बन गए, चार गुना आदमी बन गए।
हम्म।
वो हिसाब से रेलवे स्टेशन नहीं बढ़े, रेलवे स्टेशन बढ़नी चाहिए। रेलवे दो स्टेशन के बीच में स्टेशन, ये मेरी आइडिया है और उसके लिए मैं रेल मिनिस्टर से पत्रव्यवहार किया हूँ, मुख्यमंत्री से पत्रव्यवहार किया हूँ, माननीय प्रधानमंत्री से पत्रव्यवहार किया हूँ कि भाई हर दो रेलवे स्टेशन के बीच में ये रेलवे होएगी तो प्रवासी की भी सुविधा होएगी और रेलवे को भी मुनाफा होएगा, रेलवे का भी फायदा होने वाला है।
हम्म। हम्म। हम्म, बराबर। हम्म।
जितनी ज़्यादा रेलवे फैसिलिटी देगी उतने लोग रेलवे का प्रवास करेंगे, उतनी आमदनी बढ़ेगी।
प्रवास करेंगे उनको फायदा होगा। हम्म।
और विरार बोरीवली अभी सिक्स लेन हो रहा है, उसके अंदर सिक्स लेन रेलवे के साथ में ये नए रेलवे स्टेशन लेने चाहिए, ये मेरी मांग है।
हम्म। हम्म।
अभी नहीं, लगभग पाँच साल से मैं ये मांग कर रहा हूँ और ये मांग पूरी करने के लिए आने वाले दिनों में मैं बहुत अच्छा प्रोग्राम लगाने वाला हूँ। और यहाँ रेलवे मिनिस्टर को मैं रेलवे मिनिस्टर को मैं लेटर लिखा हूँ कि प्लीज़ आप आपके अधिकारियों से आकर यहाँ पे निरीक्षण कीजिए कि यह कितनी ज़रूरत है यहाँ रेलवे स्टेशन की, कि रेलवे स्टेशन अलग अलग जगह पे बनते हैं, बहुत अच्छा है, मगर यहाँ पे रेलवे स्टेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि रेलवे स्टेशन में इतनी रश है, कभी रेलवे ब्रिज के ऊपर या तो सबवे के ऊपर भगदड़ होने के बाद में बड़ा हादसा हो सकता है।
ये प्रोग्राम बोल दिया तो थोड़ा रुक गया। हम्म। हम्म। रश कम होगा लोगों को। हम्म। हादसा हो सकता है। हम्म।
तो इसके लिए ये जो गर्दी डिवाइड करने के लिए रेलवे स्टेशन की ज़रूरत है और ये करने के लिए मैं मेरी पूरी ताकत लगाऊंगा।
ताकत कैसे बढ़ेगी?
देखिए, ताकत कैसे बढ़ती है? एक आदमी अगर अच्छा काम कर रहा है तो उसके पीछे कारवां तो हमेशा तैयार होता है।
हम्म।
तो वैसे मेरे साथ मेरे फॉलोअर है, मेरे साथ काम करने वाले लोग हैं, सोशल रेलवे की प्रवासी संगठना है, फ्लैट ओनर एसोसिएशन है, इनके साथ में कंटिन्यू मेरी बात चलती है।
हम्म। हम्म।
फ्लैट ओनर एसोसिएशन जो रेलवे में रेलवे यूजर्स एसोसिएशन है, इनके साथ में मेरी बात चालू है। रोड यूजर एसोसिएशन है, इनके साथ में मेरी बात चालू है, उनके साथ में मेरा कंटिन्यू पत्र व्यवहार रहता है कि भाई इसके लिए हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। तो ये जो हम कर सकते हैं, मैं आपको बोला हम लोग ये कर सकते हैं।
एक सरल बा, सरल बात में पूछता हूँ, अगर आपके हाथ में एमएलए जैसा कुछ आता है तो सरल हो सकता है ना, पत्र में ताकत हो सकती है, आप बात कर सकते हैं डायरेक्ट केबिन में और वो विधान भवन में बात उठा सकते हैं।
देखिए, ऐसा कोई पद आने के बाद में बहुत अच्छा काम हो सकता है, मगर पद नहीं तो काम नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है।
ऐसा नहीं है,
देखिए, आज तक तो मैं, मैं यहाँ पे लोगों को ऐसा लगता है कि ला, लास्ट पैंतीस साल में मैं राजनीति में है, मगर मैं सिर्फ तीन बार इलेक्शन चुन के आया हूँ कि तीन के बार मैं खड़ा ही नहीं रहा।
लेकिन पद का है।
पहले दो बार नगर पालिका में और एक बार कॉरपोरेशन में, तीन बार नगर पालिका इलेक्शन में खड़ा रह के चुन के आया। अलग अलग पद पे है, वो पद का अच्छा इस्तेमाल किया है। आज तक वो पद कभी नहीं लिया रिपीटेड पद।
रिपीटेड पद नहीं लिया आपने कभी?
एक बार ये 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 चेयर है ना, चेयर ये बहुत बड़ी नशीली रहती है, ये छोड़नी चाहिए, नहीं तो नशा बढ़ती है।
प्रथम महापौर बने उसके बाद हम्म। हाँ।
इतना काम करते हुए भी मेरे को आज तक मेरे विरोधी के नहीं है, या तो लोगों ने कॉमन मैन या पत्रकारों ने मैं भ्रष्ट है, भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचार किया, पैसा खाया, टका टुका खाया, ऐसा मेरे ऊपर एक भी एलिगेशन नहीं किया है। मेरे जीवन का ये सबसे बड़ी बात है कि आज तक मेरे को पैसा खाया ऐसा किसी ने भ्रष्टाचार नहीं किया। और आने वाले दिनों में भी मैं जो काम करूंगा वो लोगों के लिए काम करूंगा, उसके पीछे कोई भी मेरे ऊपर एलिगेशन नहीं करेंगे, ये मुझे मालूम है। जो अलग अलग संस्था जो है कि रोड, मैं बताया रोड यूजर एसोसिएशन है या तो फिर प्रवासी संघ जो है फ्लैट ओनर्स एसोसिएशन, उनका मेरा कंटिन्यू बातचीत चलती रहती है कि भाई ये काम जो है रेलवे का काम है या रोड का काम के लिए हम लोग साथ में अगर दबाव लावे, पत्रव्यवहार करें।
हम्म।
हर एक आदमी को मैं कहता हूँ कि हर एक आदमी ने आपके ज़रिए भी मैं कहूँगा कि रेलवे में जो रेलवे के पास होल्डर जो है उन्होंने अपने जो पत्र लिखेंगे रेलवे मंत्री को और प्रधानमंत्री को, आप उसके अंदर अपना रेलवे का पास का नंबर डालना चाहिए कि मैं ये पास होल्डर हूँ, मैं कंटिन्यू ऐसा ऐसा प्रवास करता हूँ, तो मेरे को ये दिक्कतें आती है। वैसे हर एक प्रवासी को दिक्कतें आती है और ये दिक्कतें कम करने के लिए ये ये हमारे यहाँ पे मार्ग है, जैसे दो रेलवे स्टेशन के बीच में स्टेशन बनाए तो हमारी अच्छी सुविधा होती है।
हम्म।
तो ये मैं लोगों को कहता हूँ आपके माध्यम से भी आप भी ये जो मेरा पॉइंट जो हाईलाइट करो कि भाई रेलवे स्टेशन बढ़ाने के लिए रेलवे प्रवासी ने अपने तरफ से एक तो ट्वीट करना चाहिए या तो फिर पत्र लिखना चाहिए, उसके साथ में अपना क्रांति का रूप ले सके और ये अच्छा हो सकता है।
हम्म। हम्म। ताकि क्रांति का रूप ले सके और तब्दील हो सके।
और इसके वजह से देखिए कोई भी सुविधा, कोई भी फैसिलिटी जो है ना, वो मिलाने के लिए मांग करनी पड़ती है।
हम्म।
बराबर ऐसा कहा जाता है कि बच्चा रोया नहीं तब तक माँ दूध नहीं पिलाती, और वैसे ही गवर्नमेंट अपनी माँ है, उनके पास अपने को जाना चाहिए। अपना शहर बहुत ही अच्छा डेवलप हो रहा है, अपना एरिया अच्छा डेवलप हो रहा है, तो ये एरिया डेवलप होने के साथ में लोगों को ये जो फैसिलिटी है मिलाने के लिए हम लोग ने कोशिश करनी चली चाहिए।
तो आपके आपके जितने आपने कहा ट्वीट करिए क्रांति ला आ सकती है, सारे लोग कमर कस लें।
देखिए हर एक आदमी को मैं कहता हूँ, नहीं नहीं, हर एक आदमी को मैं कहता हूँ, हर एक आदमी को कहता हूँ कि जीवन में जहाँ जहाँ चांस मिले वहाँ पे कमर कस के काम करना चाहिए।
अब ये कमर कस ले बोला तो कहीं से अलग अलग एंगल में चला हम्म। हम्म।
कोई भी काम अगर आप करम कमर कस के करें तो छोटा हो या बड़ा हो तो सक्सेस होता ही है, बराबर है।
हम्म हम्म।
वैसे हर एक आदमी को मैं कहूँगा कि ये रेल के बारे में है या तो आपकी जो दिक्कत है उसके बारे में गवर्नमेंट से आप लोगों ने पत्रव्यवहार करना चाहिए। आपका नाम के साथ में आपके आइडेंटिटी है, आपका आधार कार्ड है, उसका नंबर डालना चाहिए, तो लोगों को उसका रिस्पांस मिल सकता है, गवर्नमेंट से रिस्पांस मिल सकता है और उसे मैसेज से रिस्पांस मिल सकता है। मगर मैं इतना कहूँगा कि मीडिया का भी यूज़ लोगों ने करना चाहिए, क्योंकि मीडिया के वजह से बहुत ही जागृति आई है।
हम्म। जाएंगे हम लोग, जाएंगे, मंडल से मुलाकात करेंगे, लोगों से मुलाकात,
आ, मीडिया के वजह से बहुत ही जागृति आई। लोगों से मुलाकात करो, प्रवासियों से मुलाकात करो आप कि भाई ये आपकी दिक्कत है, हाँ, ये
हम्म। कितनी दिक्कतें हैं, कैसी समस्याएं हैं और होना चाहिए कि नहीं, इस ओपिनियन में बात कर लेंगे।
उसके ऊपर आपका कहना क्या है, आपके पास राय क्या है, आपके पास सोल्यूशन क्या है।
हम्म।
देखिए कोई प्रॉब्लम हम गवर्नमेंट को बताते हैं तो उसके साथ में सोल्यूशन भी बताना चाहिए कि भाई ये सोल्यूशन है, तो ये सोल्यूशन
हम्म। और सोल्यूशन के लिए मॉब बनेगा तो ऑटोमेटिक उस पर कुछ काम हो सकता है ना। ना एक और सवाल यहाँ पर, अब मैं सेकंड क्लास पे आता हूँ फिर।
डेफिनेट डेफिनेट
जिस तरीके का इस समय वातावरण है, आपके काम, आपके काज, क्या लगता है देश में ऐसी कौन सी पार्टी या राज्य में, पॉलिटिकल सवाल है आपको होगा, लगता है कि हाँ ये अच्छा काम करती है और इसको नहीं, ये ये पार्टी छोड़ देते तो ये ठीक है, अच्छा काम करती है। लोग कहते हैं कि नाना को बहुत पसंद है।
देखिए, महाराष्ट्र में जो पार्टी है, आपने देखा होगा महाराष्ट्र में कितनी पार्टी बन गई है, हर एक पार्टी की दो दो पार्टी बन गई है।
हाँ बहुत सारे। हम्म।
तो हर एक पार्टी के लोगों से मेरा जो पंद्रह बीस साल से संबंध है, तो उसके टॉप लोगों ने मेरे साथ पूछताछ की है कि भाई यहाँ पे जो काम होना चाहिए उसके लिए आपकी राय क्या है, आगे पॉलिटिक्स में क्या होना चाहिए, ये पालघर डिस्ट्रिक्ट का भवितव्य क्या है, इसके बारे में सोशली और पॉलिटिकली सब लोगों ने मेरे से बात की है।
हम्म। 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 हम्म।
उसके अंदर मैं ज़रूर कहूँगा कि अभी जो गवर्नमेंट है, एकनाथ शिंदे जी का गवर्नमेंट है, फडणवीस साहब का जो गवर्नमेंट है, वो मेरे तरह, मेरे को ऐसा लग रहा है कि अच्छा काम कर रही है।
हाँ। हम्म।
तो उनको उनके साथ में लोग हैं, नहीं ऐसा नहीं, उनके साथ में लोग हैं, उन्होंने योजना बनाई है, लो, लोगों के पास पहुंचाई है। तो ये काम करने वाले लोग जो है, वो काम करने वाले लोगों को साथ देना ये मेरा जो धर्म रहता है कि कोई भी काम करने वाला लोग है, लोग है, उनको साथ में हमेशा हम लोग रहते हैं।
हाँ हाँ।
और इसीलिए मैं इतना ही कहूँगा कि ठीक काम करिए, देखेंगे।
अच्छा काम कर रही है और ठीक कर रही है, और गड़बड़ करेगी तो देखेंगे। आखिरी सवाल, नाना का सबको एक संदेश क्या है? बर्थडे में अलग अलग कमेंट्स आ ही रहे होंगे इस इंटरव्यू के नीचे, तमाम लोग अलग अलग बातें अपनी कह रहे होंगे, भावनाएं व्यक्त कर रहे होंगे। पिछली बार से कई बार आपने सार्वजनिक तौर पे बर्थडे नहीं मनाया, लेकिन इस बार तो ये जिस तरह से लगातार लोगों की उम्मीदें हैं, लोगों की बातें हैं, शुभकामनाएं हैं, उनको क्या कहेंगे नाना?
देखिए, मैं इतना ही कहूँगा कि लास्ट चार साल में मेरा सिक्सटी वन बर्थडे होने के बाद में मैं तय किया था कि ऑफिस में बैठकर लोग जो आते हैं, वो बहुत लोग आते हैं, उसमें सीनियर लोग आते हैं, जूनियर लोग आते हैं, बहुत बड़ी रश रहती है, लोगों को तकलीफ होती है। इसके वजह से मैं ऐसा तय किया हूँ कि भाई मैं ऑफिस में बैठ के मेरा बर्थडे मनाने वाला नहीं है। मैं अलग-अलग जगह पे, जैसे सवेरे पहला राजौड़ी बीच का जो प्रोग्राम हम, हम लोग ने बीच क्लीनिंग का लिया है, और राजौड़ी बीच के ऊपर सवेरे का एक प्रोग्राम रहेगा, उसके बाद में अलग-अलग जगह पे ब्लड डोनेशन कैंप या तो कुछ रहेगा, उसके ऊपर मैं घूमूंगा और लोगों को जो मिलूंगा मैं, या तो सोशल मीडिया पे मिलूंगा या तो फ़ोन पे मिलूंगा, मगर ऑफिस में बैठ के जो लोगों जो, जो एक बड़ा पॉलिटिकल फास्ट करने की जो सिस्टम थी ना, वो मुझे पसंद नहीं है अभी तो, क्योंकि लोगों को कितनी तकलीफ देने की, लोगों के प्रति अपना प्यार है तो मैं लोगों को फ़ोन के ऊपर बात करता हूँ।
अच्छा, मुलाकात ऐसा बैठकर लोगों को आमंत्रित करना। हम्म।
और वैसे तीन सौ पैंसठ दिन हम लोग जो वक्त पे ऑफिस में,
पहली बार का फेसबुक लाइव मेरे ख्याल से गया था आपका एक लाख के आसपास, जिसमें कई लोगों ने आपको टच किया था सीधे तौर पे, उसमें एक क्लिक करो आपसे डायरेक्ट वीडियो कॉल में बातचीत।
बराबर है, पहले दो तीन बार हो गया मेरा वीडियो लाइव जो दो तीन बार हुआ। तो नहीं नहीं बदलेंगे थोड़ा, सोशल मीडिया में क्या अच्छा है वो देखेंगे और करेंगे हम लोग।
तो इस बार बदलेंगे कुछ।
और बाकी लोगों को संदेश यही दूंगा कि भाई आप लोग जो जे आप लोग काम करते हैं, जो काम करते हो दिलो दिमाग से काम करना चाहिए, फिट रहना चाहिए, व्यसनों से दूर रहना चाहिए।
संदेश क्या देंगे? इसी तरह फिट रहिए। हाँ।
बच्चों को स्पेसिफिकली बच्चों को मैं कहूँगा, स्टूडेंट को कहूँगा कि व्यसनों से दूर रहना चाहिए। लाइफ में मज़ा करने के लिए बहुत टाइम रहता है, बराबर है।
हम्म।
देखिए आप, आपको फिट रहना सबसे मेन है, तो फिट रहने के लिए अच्छा डाइट लेना चाहिए, अच्छा खाना खाना चाहिए, अच्छा एक्सरसाइज करना चाहिए, अच्छा पढ़ना चाहिए, अच्छा सोचना चाहिए।
हम्म।
कम से कम ये सोशल मीडिया का यूज़ करना चाहिए। रील जैसे में हम लोग टाइम बर्बाद होता है वो टाइम नहीं बर्बाद करना चाहिए, टाइम अच्छे जगह भी यूज़ करना चाहिए।
हम्म नहीं करना चाहिए। हम्म।
हमारे सामने संधियाँ क्या है, उपलब्धि क्या है, उसके ऊपर सर्च करना चाहिए। अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जो है उन उनको हम लोग ने क्रैक करने की कोशिश करनी चाहिए। अलग अलग जो टेक्निकल साइट्स जो है उसके ऊपर हम लोग ने स्टडी करना चाहिए। उसके साथ में ही हर एक बच्चे ने आने वाले सदी में स्टार्टअप में, मैं मेरा खुद का बिजनेस क्या
आप एआई पे भी काम करते हैं?
एआई पे मैं काम नहीं करता हूँ, मगर एआई पे तो यूज़ करता हूँ मैं।
यूज़ कर लेते हैं उसको।
एआई पे, एआई जो है वो हर एक बच्चों ने यूज़ करना चाहिए, हर एक आदमी ने यूज़ करना चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में एआई बड़ी क्रांति करने वाली है। मैं बच्चों को यह कहूँगा कि आप अपना जॉब, नौकरी अच्छी ढूंढे या तो खुद आपका बिजनेस करना चाहिए। बच्चों ने ये सोचना चाहिए कि मैं जॉब ढूंढने से मैं कम से कम दस आदमी को जॉब कैसे दे सकूंगा, वो सोचना चाहिए। इसीलिए जॉब करने से जॉब देने वाला होना चाहिए, अच्छे बिजनेस करनी चाहिए, ऐसा मुझे लग रहा है। तो हर एक आदमी बिजनेस नहीं कर सकता, मगर जिन्होंने जो बिजनेस करना चाहिए वो करना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट से बहुत अच्छी फैसिलिटी है स्टार्टअप के हिसाब से।
तो धीरे धीरे डेवलप करें अपने आप।
जैसे आपको नॉलेज मिलता है उसके साथ में आपको फाइनेंशियली हेल्प भी मिलती है।
हम्म।
तो ये सब उसके पीछे सोशल मीडिया का उपयोग उसके लिए करना चाहिए। मेरा अच्छा बिजनेस क्या होगा, अगर हम लोग अच्छा स्टार्टअप करें कि आज भी हमारा देश जो है वो चाइना जैसे कंट्री से बहुत बड़ा एक्सपोर्ट करते हैं, मगर आने वाले दस साल में हमारी कंट्री जो है, हमारे पास लेबर फोर्स इतनी है कि हम लोग इंपोर्ट करने वाले, एक्सपोर्ट करने वाली कंट्री होनी चाहिए। और ये करने के लिए ये जो यूथ है उन्होंने खुद का छोटा बिजनेस डालना चाहिए, उनको बड़े लोगों ने साथ देनी चाहिए, ऐसा मुझे लग रहा है।
हम्म। ये प्रधानमंत्री जी का स्टार्टअप वाला जो प्रोग्राम बड़ा अच्छा है इसका मतलब।
तो मेरा बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, प्रधानमंत्री जी का स्टार्टअप वाला प्रोग्राम अच्छा है।
हम्म।
लास्ट दस साल में जो अपने देश की तरक्की हुई है, बहुत अच्छी तरक्की हुई है, और वो तरक्की बढ़ाने के लिए हम जो इम्पोर्ट करने वाला देश है वो एक्सपोर्ट करने वाला देश होने के लिए स्टार्टअप में हमारे छोटे-छोटे बिजनेस जो है वो हमारे बच्चों ने, आजकल के यूथ ने करना चाहिए, ऐसा मुझे लग रहा है। उसके साथ में कोई भी आदमी हो, कोई भी उम्र का आदमी हो, जिसको बिजनेस करना चाहिए, किसी आदमी ने रिटायर नहीं होनी चाहिए कि अठावन साल के बाद में, साठ साल के बाद में रिटायर हुआ, ऐसा किसी ने रिटायर नहीं होना चाहिए।
हम्म, अच्छा, आप कब होंगे रिटायर?
अपने देश के प्रति काम करना चाहिए, एग्रीकल्चर फील्ड में बहुत काम करना चाहिए, फूड प्रोसेस इंडस्ट्री में अपने पास बहुत काम होना चाहिए।
हम्म।
तो ये सब काम करने के लिए बच्चों की स्ट्रेंथ है, बच्चों का नॉलेज है, इसका यूज़ होना चाहिए। अच्छे अच्छे विद्वान लोग हमारे पास है, अच्छी टेक्नोलॉजी हमारे पास है, अच्छी मशीनरी हमारे पास है।
ना ना, आप कभी रिटायर्ड होने का सोचे नहीं होंगे ना?
नहीं नहीं, मैं तो ज़िंदगी में नहीं नहीं, रिटायर देखो, रिटायर होना कोई आदमी नहीं।
अभी 20 साल बोल रहे हैं कि मैं काम करूंगा और इस उम्र के बाद तो आदमी सोचता नहीं।
देखो फॉरेन कंट्रीज में आप जाओ, जापान में जाओ आप, आप चाइना में जाओ, अमेरिका में जाओ, कोई आदमी रिटायर नहीं होता, लास्ट दिन तक काम करता है, अपने समाज के लिए काम करता हो, अपने बच्चों के लिए या तो अपने फैमिली के लिए काम करना चाहिए। काम करते रहेंगे तो कभी आप बूढ़े होएगे नहीं। तो मैं इतना ही कहूँगा, कभी बूढ़े नहीं होना चाहिए, कंटिन्यू काम करना चाहिए, अपने देश के प्रति काम करना चाहिए, अच्छे बिजनेस डेवलप करना चाहिए, जॉब करने से जॉब देने वाला होना चाहिए। ये मेरा संदेश बच्चों के लिए आज के दिन है।
थैंक यू नाना, धन्यवाद।
धन्यवाद।
ये थे Rajeev Patil. इन्होंने लगातार अपने जीवन के विषय में बताया और बताया क्या करना चाहते हैं। इन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके का यूथ है, उस यूथ को शिक्षा के तरफ, खेल के तरफ, प्रतिभा की तरफ बढ़ना चाहिए और अपने स्किल के हिसाब से डेवलप करना चाहिए। शिक्षा क्रांति पर काम करने का विचार किया है, जल्दी उस पर करेंगे। और रोजगार के विषय में जिस तरह से जागरूकता वाली बात कही वो निश्चित रूप से बड़ी थी। राजनीतिक क्षेत्र में इन्होंने कहा, मैं सब आपको क्यों बताऊं, समय आएगा तो मालूम पड़ जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।